जहांगीर महलिया सेर मंदर गौालियर दुर्ग पर बने भवनों में से सबसे विसाल है यह एक आयताकार भवन है जिसका आकार तीन सो बाई चार सो मीटर लगवग है जिसके मद एक दो मंजला बावडी बनाई गई है जिसमें बर्सा का जल का भंडारन कर बर्स परियंद उप्योग में लाया जाता है आहतों के चारों और विसाल आकार के कक्च बने हुए हैं यह सभी प्रस्तर इस्तंबो पर आधारत हैं इसकी छट की उचाई पंद्रा फीट लगवग है इस भवन का मुख द्वार हिंदू मुसलिम इस्थापत कला का सुन्दर समिस्रण है भवन में लगवग पचास कक्च हैं जो उपेच्चित अवस्ता में हैं इत्यासकारों का मानना है कि इसका निर्मार सेरसा सूरी ने अपने आवास हीतु करवाया था बाइस का नाम सेर मंदर रखा था जैसा कि मद्द कालीन कभी हरीनमन ने उल्ले किया है इस भवन में हुमायू एवं अकबर ने भी अल्पकाल हेतु निवास किया था हिमायू 1530 से 1556 भी जब गवालियर दुर्व पर प्रवास पर आया था तो उसने यहां कई भव दर्वार आये था